30 जनवरी jee mains फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर हो गया है खत्म। हम आ गए हैं आपके सामने उसकी एनालिसिस, Safe Score और 99 परसेंटाइल स्कोर लेकर के। हर साल जैसा होता है बच्चा कि अगर jee mains 5 दिनों का एग्जाम ले रहा है तो पहले दूसरे दिन जिस तरीके का पेपर लेता है, तीसरे चौथे और पांचवें दिन धीरे धीरे वह अपना लेवल अप करता जाता है। यानी कि पहले दिन जिसका पेपर पड़ता है उसका आसान शिफ्ट थोड़ा जनरली देखने को मिलता है, और जिसका आखिरी दिन एग्जाम होता है उसको 5 दिन एडिशनल मिलते हैं तैयारी करने को, तो उसका जो पेपर की टफनेस होती है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता है। वैसे ही देखने को मिला आज 27 तारीख वाले और 29 तारीख वाले पेपर से थोड़ा सा ज्यादा लेवल देखने को आज के jee mains के पेपर में मिला है। हम दोनों शिफ्ट की बात करेंगे। सबसे पहले जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ है उसका लेवल था मॉडरेट, लेकिन जो सेकंड शिफ्ट में जो पेपर हुआ है उसका लेवल था मॉडरेट से थोड़ा सा डिफिकल्ट की तरफ। तो ये था ओवरऑल पेपर की डिफिकल्टी। हम सबसे पहले बच्चों को यह समझा देते हैं कि इजी, मॉडरेट और डिफिकल्ट का मतलब क्या होता है। अगर मैं कह रहा हूं पेपर इजी था या कोई भी कह रहा है पेपर इजी था, इसका मतलब कि अगर कोई भी बच्चा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके चला जाता तो उसके 25 के 25 सवाल बन जाते। अगर कोई कह रहा है मॉडरेट था तो उसको भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का फायदा होता, लेकिन उसको कुछ सवालों में खुद का दिमाग लगाना पड़ता, यानी कुछ सवाल नए तरीके के होते। और कोई बच्चा कह रहा है डिफिकल्ट था तो इसका मतलब पेपर अनप्रिडिक्टेबल था, या तो बहुत ज्यादा लेंदी हो गया या उस पैटर्न पे नहीं आया जिस तरीके के पैटर्न jee mains शो करता आया है आज तक के पेपर्स में। तो उस हिसाब से आज का पेपर 30 जनवरी का मॉर्निंग शिफ्ट वाज मॉडरेट और इवनिंग शिफ्ट वाज मॉडरेट से थोड़ा सा डिफिकल्ट की तरफ। इंडिविजुअल सब्जेक्ट की टफनेस की बात कर ले तो फर्स्ट शिफ्ट में physics was moderate, chemistry was easy और mathematics was moderate but lengthy. उसी तरीके से हम अगर सेकंड शिफ्ट की बात करें तो फिजिक्स जो था वो सरप्राइज करते हुए मॉडरेट से डिफिकल्ट की तरफ चला गया है, केमिस्ट्री मॉडरेट में आ गया है और मैथमेटिक्स जो है वो डिफिकल्ट साइड चली गई है। मैंने अभी तक जितने भी बच्चों के आउटपुट लिए हैं मुझे मैक्सिमम बच्चा वो मिला है जिसने 14 सवाल मैक्सिमम अभी तक अटेम्प्ट किए हैं, वैसा बच्चा मुझे मिला है मैथमेटिक्स के अंदर सेकंड शिफ्ट वाले में। तो ये थे दोनों शिफ्ट की सब्जेक्ट वाइज टफनेस की एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं Safe Score की। 30 जनवरी मॉर्निंग शिफ्ट में जिस भी बच्चे ने एग्जाम दिया है, अगर वो सेफ होना चाहता है, सेफ का मतलब एनआईटी सिक्योर नहीं, सेफ का मतलब कि वो किसी भी कैटेगरी में हो वो कट ऑफ क्रॉस कर जाना चाहता है, मैक्सिमम जनरल कैंडिडेट के कट ऑफ जाते हैं, तो उनकी मैं बात कर लेता हूं। तो फर्स्ट शिफ्ट का Safe Score है 90 से 100 के बीच अगर आप आ रहे हो तो आप सेफ हो सकते हो, या तो आप सेकंड अटेम्प्ट में मार्क इंप्रूव करने के लिए तैयारी चालू कर दो या फिर jee advanced की तैयारी आप शुरू कर सकते हो। दूसरे शिफ्ट का जो Safe Score है वो है 80 नंबर, क्योंकि दूसरा शिफ्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट की तरफ टेंड हो रहा था इसलिए Safe Score थोड़ा सा नीचे खिसक के आता है। वहीं 99 परसेंटाइल फर्स्ट शिफ्ट में 170 से 180 के बीच बनेंगे, वहीं सेकंड शिफ्ट यानी इवनिंग शिफ्ट के अंदर 160 नंबर पे बनने की आप उम्मीद कर सकते हो। तो ये थी आपकी आज की यानी 30 जनवरी की jee mains के पेपर की क्विक एनालिसिस, Safe Score और 99 परसेंटाइल आप कितने पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आज की एनालिसिस देखने के बाद मैं लास्ट में तुमसे यह कहना चाहूंगा कि अगर तुम रेगुलरली इस चैनल को देखते हो तो एक लाल कलर का बटन होगा, दबा देना। इसलिए नहीं कि मैं तुम्हारे लिए काम कर रहा हूं, ये मेरा फर्ज है, बल्कि इसलिए कि तुम Subscribe करते हो तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है, मेरे मुस्कुराने की वजह मिल जाती है।